कि अब अब नागरिक्ता का मामला तो केंडर का मामला होता है तो वह लागू नहीं किया जाएगा वह बात नहीं है वो तो सिंटर के लोग हैं, पास्पोर्ट ऑफिस और यह सब करेंगे वो सारा नागरिक्ता देने का जिसको देना है देना, जैसे आप पहले दे रहे थे, लेकिन बात है कि वो नैशनल रेजिस्टर होना चाहिए कि नहीं हो, क्या आप अपने बाप दादाओं का परमान देना तो फिर आप डिसाइड कीजे, कि आप कौन सा दस्तावेज लेकर आएंगे दिखाने के लिए कि आप इस इंदुस्तानी है या नहीं है, और कोई पूछने वाला कौन होता है, क्या सरकारी पूछेगी, क्या कि आप इस देश की नागरिक है या नहीं है, कि जिन नागरिकों के दम पे सरकारे बनती हैं, वो उल्टा नागरिकों से पूछेगी, क्या आप दस्तावेज दिखाओ, अधार नमबर दिखाओ, अपने बाप दादाओं की जमीन की रजिस्ट्री दिखाओ, तब हम कहेंगे कि आप इस देश के नागरिक है या नहीं है, तो इतना इंसल्ट के अलग-अलग देशों से लोग आए, तो हमने बसाया, अभी तक वो खुद कह रहे हैं कि इस कानून के तहर जो भी नागरिक्ता का कानून हम नागरिक्ता देते रहे हैं, तो जब हमने सब को नागरिक्ता दी है, तो हम उसी कानून से सब को नागरिक्ता क्यों नहीं दे सक लिए है ना तो बहुत सारा जो डिमोक्रिसी में ना एहसास का एक बॉंड होता है और कुछ नहीं होता है अगर हम यहाँ पे चार लोगों का नाम लें और कहें कि भारत में चार राजे हैं सबसे अच्छे हैं और आपके राजे का नाम ना लें तो आपको यह बात चुप ये उतने का खेल है ये तो ये उन्होंने वो खेल कर दिया है अब वो गली महलों में हिंदू-मुस्लिम चर्चा चल रही है तो जिसमें वो सफल हो गए है तो वाटसब इन्वर्सिटी का मेटिरियल अगर आप देखेंगे न तो इतने खतरनाक इस तरफ पर फैलाया जा रहा ह तो ठीक है अगर लोगों को यही तैय करना है कि बच्चों को लड़कों को खासकर सामप्रदाइक बनाना है आपका फैसला मैं तो कहता हूं कि बाई दंगाई मत बनाना डॉक्टर बना लेना मैं तो साब साब बोलता हूं कि ये नहीं चलेगा और ये क्यों चलना चाहिए इ कि बनाना चाहते हैं क्या आपको अच्छा लगेगा कि ये बैठके लाइन में खड़े होकर अपने दस्तावेश दें और आप घर में बैठी रहें ना करिकता कि जिसको आप महले में देख रही हैं सब कुछ देख रही हैं जिससे आप 50 बार जगर चुकी होंगी आप वही अगर आदमी जाके लाइन में लगेगा वोटर की परची दिखाएगा डेट बर दिखाएगा इस देश में आधी गरीब तो इसे मर जाएंगी चाहे हो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो जो जो बनजा रहे हैं वो कहां जाएंगी और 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 आप नाम से तो 50% और जो इस द सद में लेकर आएंगे आप जनता को सजा देना चाहते हो वो जनता को हांक रहे हैं कि हम आपको यह समझते हैं विपक्ष की क्या वकात रह गई है वहां पर सदन में उसके पास वो संख्या नहीं है वो तो बोली गया जो बोलना था उनके पास तो वो जनता को हांक रहे है न झाल झाल